चलिए आज बाल मनुविज्ञान का हमारा 15 लेक्चर है आज की कक्षा में हम समाज निर्माण में लेगिक मुद्दो को समझेंगे और इसे कैसे समझेंगे हम इसे प्रशनों के द्वारा समझेंगे क्योंकि आप चाहिड्ट साइकोलोजी पढ़ रहे हैं बाल मनुविज्ञा सकता है यहां से आपके एक्जाम में सवाल बन सकते हैं तो लेगिक आसमानता होता क्या है कि हमारे समाज में लड़का और लड़की को लेकर बहुत भेदभाव किया जाता है हमारे मन में ऐसा डाला जाता है कि अगर भोजन बनाने का काम है घर का काम है तो वो महिलाओं के ल होते हैं और भी ऐसी बहुत सी चीजे हैं जो लैगिक आसमानता को प्रदर्शित करता है चलिए प्रश्णों के द्वारा आज हम इस टॉपिक को समझने का ट्रयास करेंगे पहला प्रश्ण आपके सामने चात्र एवं चात्राओं के बीच लैगिक प्रभावों को कम करने के ल तो ये सारी चीजे क्या है निगेटिव इंपक्ट डाल भी है तो इन सब को दूर करने के लिए क्या करेंगे छात्राओं को छात्रों के समान अधिकार देना बिल्कूल ये तो अच्छी बात है अगर हम छात्राओं छात्राओं को दोनों रूप से क्या करेंगे समान अधिक कराना ये भी सही है ये भी सही है बिल्कुल अगर आप ऐसा करते हो तो आप लड़के हो मैं लड़की हो इस तरह की भेदभाव नहीं आएगी छात्राओं को छात्रों के समान सैच्छिक योगिता की समानता उपलग कराना पहले जमाने में क्या होता था महिलाओं को पढ़ने क कोई अधिकार नहीं था उन्हें समाच में क्या होता था एक बंधन होता था कि ना वो तो नौकरी कर सकती थी ना तो पढ़ाई कर सकती थी क्योंकि ऐसा लगता था समाच को ये लगता था कि नौकरी कामकाच के लिए तो पुरूस बनी है पुरूस बने हुए लेकिन तो उसके लिए भी उसे टोखा जाता है तो यह उसे दूर करना क्यूंकि आपका समावेशे सिक्षा है वो क्या बोलता है सभी के लिए समान सिक्षा तो लेगिक आसमानता भी हमारे समावे से सिक्षा का एक रूप है तो इसमें क्या बोला तीनों पॉइंट पॉइंट पॉजिटिव हैं तो हम क्या करेंगे ऑप्सन डी पर जाएंगे बिल्कुल A B C और बिल्कुल करेक्ट है अगर हम चात्र उच्षात्रा को दौनों को समान रूप से अधिकार देंगे दोनों को कारी करने के लिए समान अफशर देंगे और दोनों की सेक्षिक योगिता के लिए भी समान क्या करेंगे हम उन्हें समान योगिता उपलबद कराएंगे तो ये सारी चीजे क्या है छात्र छात्राओं में भेदभाव को कम करेगा महिला और पुरुष के भेदभाव को कम करेगा अर्थात लैगिक आसमानता को कम करेगा अगला कोश्चन है आपका विज्ञान के प्रयोगों में समान्य तहां ध्यान दीजेगा इससे प्रश्ण इंचाने का उद्देश यह कि अगर आपके होस्टल वाडनवे इस वाल आता है तो बिल्कुल आता लेगी का समानता को ले करने किया तो ध्यां दीजेगा विजियान के प्रियोगों में लड़की उपकर्णों का नियंत्रण अपने हाथों में लेते हैं और लड़किया लड़कियों से आकड़ों का रिकॉर्ड रखने के लिए अत्वा बरतनों को धोने के लिए कहा जाता है ये प्रवित्ति क्या दर्शाती है निश्चित रूप से ये लैगिक आसमानता को दर्शाती कि जितने भी करनों पर नियंत्रण करेंगे वो ध्यान रखेंगे और लड़किया क्या करेंगे नों उपकर्णों को धोईंगी तो ये तो गलत बात है आसमानता ला रहा हैं लड़कियां कमजोर होने के कानण ऐसे कारे करना पसंद करती है जिनमें उर्जा की खपत कम होए बहुत गलत बाते सब निगेटिव बाते हैं लड़कियां बहतरीं अवलोकन करता होती है और बिना किसी गलती के आकलो का रिकॉर्ड रखती है क्या सिर्फ लड़कियां ही बहतर अवलोकन करता होती है लड़के नहीं होते हैं क्या तो ये तो गलत बात है ये भी गलत पुरूस और इस्तरी की रूड़ी बद भूमिकायों विद्याले में भी होती है ये तो सहीं बात है बिल्कुल पुरूस और इस्तरी की रूड़ी बद जो भूमिकाएं होती है विद्याले में भी देखने को मिलती है लड़के उपकर्णों को ज्यादा कुसलता से सम्हाल सकते हैं क्योंकि वे इस प्रकार के कार्यों को करने में प्राक्तिक रोप से सक्षम होते हैं बिल्कुल गलत बात है हमारा जो structure है हमारा सूच करने का तरीका हमारा विचार करने का तरीका तर्क करने का तरीका ये सभी में क्या होता है समानता पाया जाता है तो ये तो बिल्कुल गलत बात है कि लड़के ही बस ये चीज कर सकते हैं लड़किया बस ये काम कर सकते हैं तो आपको option हम तीसरे पे जाएंगे बस समझना है आपको ये आप हम बच्चों के साथ लैगिक भेदभाव पड़ते हैं तो निश्चित रूप से उन पर क्या पड़ता है बहुत ही निगेटिव इंपक्ट पड़ता है तो हमें इस चीज का ध्यान रखना होगा साथ ही अगर आप होस्टल वाडन की पढ़ाई कर रहे हैं होस्टल वाडन बनन देखिए का पॉइंट में यह विद्याले में प्रशन रहती है क्या सवाल है आपका विद्याले में लेगी भेदभाव के कानट छात्राओं की मनुदसा पर पढ़ने वाला प्रभाव यह विद्याले में प्रशन रहेगी क्या प्रशन रहेगी नहीं रहेगी आप भेदभ अंका से जाथ लड़का-लड़की में भैद्भाव करोगी, पढ़ाई से उन्हें विरच्टी होने लगती है, उनका सेच्चिक विकास बहतर होता है, कहां से बहतर होगा, और ये, ये भी क्या आपका निगेटिव पॉइंट है, विरच्टी होने लगती है, विद्याले。 evaluate कि पंढ़ने वाल चाहित की मनुदसा पर पढ़ने वाला प्रभा है तो कि विद्याले जाने से ये कत्राती है ये सही बात है साथ है ये बी एक हत्तक सही बात है लेकिन आप positive हमें यह वाला answer लग रहा है तो हम answer second पे जाएंगे ठीक आपको option ऐसे देगा जिसमें दो आपको लगेगा कि या दोनों यह तो जरूर होगा और यह भी होगा तो उसमें से जो सबसे best होगा आप वह answer टिक करीगा चलिए अगला कुश्यन है एक अच्छी पाठी पुस्तक खालिस्थान से बचाती है किस से बचाती है लैगिक समानता ये तो अच्छी बात है निश्चीत रूप से लैगिक समानता से बचाती नहीं है एक अच्छी पाठी पूस्तक लेगिक आ समानता से बचाती है लेगिक समानता तो अच्छी बात है समाजिक उत्तरदाइत्व बिल्कुल ये भी सही है ठीक लेगिक पूर्वा ग्रह हमसे क्या सवाल पूछा है ध्यान दीजेगा कि अच्छी पूस्तके हमें किस से बचाती है तो निगेटिव चीजियों से बताएगी, यहाँ पर आपका ध्यान दीजेगा, लैगिक समानता तो अच्छा है, पॉजिटिव है, तो इस पर हम जाएंगे की जाएंगे, बिल्कुल यह हमें बचाती नहीं है, बलकि इसका ज्यान कराती है, और हमसे क्या पूछा है बचाती ह लैगिक समवेदन सीलता, यह भी एक हद तक आपका क्या हो सकता था, लेकिन यहाँ पर ज्यादा क्या है अंसर आपका लैगिक पूर्वागर, लैगिक पूर्वागर क्या है, जो हमारे दिमाग में सदियों से डाला जा रहा है, जो परंपरा ही चला आ रहा है, लैगिक पू पूर्वाग्राइय आगला सवल पूरूस इस्त्रियों की अपेच्छा जादा बुद्धिमानर होते हैं यह कATHन सहीं हो सकते है क्या नहीं यह गलत है लैगिक पूरवा ग्राय को प्रधरशित करता है तो आंसर आपका सेकेंड होगा फिर भी हम बाकी आंसर देख लेते हैं बुद्धी के भिन भिन पच्छों के लिए सही है तो यह तो पॉजिटिव हो गया हमें निगेटिव देखना है उपरोग सभी हो नहीं सकता है आप से सवाल किया है कि पु भारा समाज में इसी से इजद बनेगा तो यह सब बाते क्या है निगेटिव है लेगी पूरवा ग्राय को प्रदर्शित करता है चली अगला कोशन है इस्त्रियों का हस्त लेख पुरूसों की अपेक्षा अधिक अच्छा रहता है मतलब इस्त्रियों की जो हैंड राइटि की पुरूस घडरित करने में और तर्क करने में योगा होंगीं और महिलाय त्रफ हैंड राइटिंग में अच्छी उंगी तो यह गलत भी इस पूरदा सत्थ्य नहीं लेगिक पूरवाग्राया को दरसाता है प्रगती सिर्ट। सिर्द्ट नको तरसाता है नहीं बौधिक योगिता के संदर में सकते गलत यह इतना बसियाद रखीएगा लेग पूरवाग्रह और अगर आपका लेगिक आसमानता से प्रश्ण आएगा तो लिख के ले लिजेगा लेगिक पूर्वाग्रह से आएगा ही आएगा तो आंसर हमेशा आपको दिमाग में रखना रटना नहीं है सिंपल सा है कि हमारे समाज में क्या है? लैगे पूर्वग्र फैला हुआ है, लोगों के दिमाग में निगेटिवी टी भरी हुई है, कि पूरूस अलग होता है, महिला अलग होती है, कार्यों के अधार पर आप कर सकते हैं, लेकिं उनकी कार्य मतलब ऐसा नहीं है कि आप उनकी पुरूस क्या करना शाहा है ? महिला क्या करना शाहा है कभी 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 पुरूस का काम को करना पर पमक्या करती है ओं महिला की काम साम करो आप ससुराल जाओगे तो क्या करोगे सासा रखो क्या दोगे तो यह सब निगेटीव भाते हैं यह किसको प्रदरशित कर रहा है रूरी आपके रूरी बध्धता को प्रदरशित कर रहा है आपको उपसन ना answer देख की समझ में आ रहा है प्रगतिसिल चिंतन तो हो यह पत्थर का इंसान नहीं है क्या is कर दी यह कभी कई बात कहा जाता है ना मर्द को दर्द नहीं होता क्यों मेट पत्तर का वना है इंसान नहीं है क्या उसे भी दर्द होता है तो अगर कोई बच्चा आप देखिएगा अगर मैंने यह बात पहले भी कहा था कि अगर कोई लड़का है चोटा सा बच्चा है अगर वो रहा है तो उसके पैरेंट्स या कोई उसे कैसे डाटता है तुम लड़क को दर्द नहीं होता महिलाएं कमजोर होती गलत बात दोनों ही इंसान हैं दोनों को दोनों के अंदर भावनाएं होती हैं उदास होते हैं तो रो सकते हैं और कहीं बात मर्द को दर्द नहीं होता तो वह बड़ा होते होते उसके दिमाग में ऐसे आ जाता है कि दर्द नहीं ह वह रोना भी चाहे, उसके दिल में इतनी सारी चीज़े रहती है, घुटता रहता है, वो किसी ऐसे कहना चाहे, रोना चाहे तो चाहे क्를 भी नहीं कर पाता है, क्यों कि उसके दिमार्थ में बैठा है किन्हीं, हम लड़कें हैं, हमें धर्द नहीं होता है, हम महिला थोडून ह महिलाएं होती है कमजور बोलते हैं उसको क्या लड़क्यों की तरह रो रहे हों यह उनके मन में आता कि ने वो रो भी नी सकता है तो हमारा जो समाज आस्पास के लोग है हमारे दिमाख में इस तरह का विचार ला देते हैं तो यह सब क्या करता है लेगिक रोडी मीमली खितमे से किस पर पड़ता है अगर हम छात्राओं के साथ लैगिक भेदभाव कर रहे हैं तो उसका प्रतिकूल प्रभाव कैसे पड़ेगा ध्यान दीजेगा उनके समाजिक उत्थान पर बिल्कुल पड़ेगा ही उनके समाजिक दृष्टी कोर पर भी पड़ेगा उनक अगर आप बच्चों के साथ लैगिक भेदभाव कर रहे हैं तो उनमें समाजिक उत्थान पर भी उनका समाज पर जो विकास हो रहा है उनका जो समाजिक विकास हो रहा है उस पर भी देखने को मिलता है उनका जो सैचछडिक विकास हो रहा है वो भी देखने को मिलता है इजाम के point of view से एक topic बहुत important है, अगला question देखते हैं, आप एक सिख्षक होने के नाते अपनी कक्षा की छात्राओं का सिख्षण कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, कक्षा के छात्रों से अलग-अलग कर, उन्हें छात्र के काम-धंदों की जानकारी देना, ये तो गलत बात है ना आगे देखते हैं, छात्रों को सिलाई बुनाई के कारियों में अधिक रूची लेने के लिए सला दिना, अरे दादा उसका जिसमें इंड्रेस्ट है, वो उसमें रूची लेगा, आप क्यों बार बार उसको इस तरह की बाते कर, ये बास्तों में होता है, ये ऐसे statement नहीं द कि आप सभी छात्रों आ छात्राओं का क्या करें, समान रूप से उनका सिच्छड वेवस्था करें, तो ये एक अच्छी बात है, छात्राओं पर अवांचित तिपड़ी करके, जिससे की वे स्वयम को विसिष्ट ना समझें, ये गलत बात है, कि आप कोई बच्चा अपने आपको विसिष्ट ना समझें, इसलिए आप उन पर तिपड़ी कर रहे हैं, तो ये सब निगेटिव वात है, आपको पता है, चाइल्ड सैकोलोजी कितना अच्छा सब्जेक्ट है, कि आप रियल लाइफ में कनेक्ट करते हुए सब्जेक्ट को कर सकते हैं, वास्तों में य दूर करने के लिए सिक्षा व्यवस्था में आवश्यक उपाएं हैं, लेगिक भेदभाव को दूर करने के लिए क्या किया जाएगा, चात्र चात्राओं के लिए समान प्रावधान किया जाएगा, या चात्र चात्राओं के लिए विसिष्च प्रावधान किया जाएगा, आपके लिए आसमान प्रावधान भी नहीं किया जाएगा आपके लिए क्या प्रावधान किया जाएगा छात्र छात्राओं के लिए समान प्रावधान किया जाएगा जो छात्र अर्थात लड़का और छात्रा मिंस लड़की दोनों के लिए समान हो चलिए अगला question देखते हैं चात्राओं के निजी संसार पर निम लिखित में से किसका प्रभाव पड़ता है लैगिक भेदभाव का हाँ पड़ता है समाजिक मान्यताओं का बिल्कुल पड़ता है परिवार में उनके स्थान का बिल्कुल पड़ता है तो यह सब बहुत important है आपके question तो केवल A नहीं केवल A तो नहीं हो सकता केवल B और C नहीं केवल B नहीं तो आपका answer क्या होगा A, B, C, 3 क्योंकि 3 सही answer है आपके अगला question भारत की 2011 की जनगरना में लिंग अनुपाद 2001 की जनगरना के अनुसार 1927 से घट कर 914 ही रह गया है इसका सरवाधिक प्रमुक कारण निम लिखित में से क्या हो सकता है अब देखिए लिंग अनुपाद 2001 की जनगरना के अनुसार 1927 से घट कर पहले जो भेदभाव था वो उसकी संख्या कितनी थी लेगी जो था आपका लिंग अनुपाद वो 1927 था लेकिन अब वो घट कर क्या हो गया है आपका मात्र 914 हो गया है 19,914 हो गया है तो क्या होगा आपका बिलकुल लेगिक भेदभाव होगा समाजिक कारग भी करता है सांस्कृतिक कारग भी करता है आपका आर्थिक कारग भी करता है और आपका मनोविज्यानिक कारग भी करता है जब यह चारो सही है तो आपका आंसर क्या हो जाएगा आंसर आपको 4 हो जाएगा इसी तरह आपको क्या करना है question को समझना है मैं बार बार कह रही हूँ कि बाल मनो विज्ञान को आपको रटना नहीं है बलकि समझते चलना है ये ज़ादा बैतर होगा लैगिक भेदभाव को दूर करने में एक सिच्छक की भूमिका हो सकती आप सिच्छक होने के नाते क्या करेंगे वह लैगिक मुद्दो से संबंधित रूड़ी बद्ध धारनाओ को हतुतसाहित करें हाँ ये थोड़ा सा लगा निगेटी वर्ड है रूड़ी बद्ध धारनाओ लेकिन क्या बोला है प्रूतसाहित नहीं बलकि हतुतसाहित तो अच्छी बात है आप प्रोचसाहित नहीं करें बलकि डाट रहें कि जहां पस रूड़ी बद धाना है उस पर आप रोक लगा रहे हैं तो ये तो अच्छा है पॉजिटिव है वह लड़कों को कठीन कारियों एवं लड़कियों को सरग कारियों में लगाए गलत बात है वह लड़कों को समझा काम सीखने के लिए प्रेडित करना चाहिए क्या ये भी सही है नहीं है ये भी गलत है अगला कोश्चन एक विद्याले में किसी अतीथी का आगमन होने वाला है ध्यान दिजेगा एक विद्याले में किसी अतीथी का आगमन होने वाला है दसवी कक्षा की एक लड़की विद नहीं हैं जबकि उसी लड़की की कक्षा में पढ़ने वाला एक अनि लड़का विद्याले में आने वाले उस अतीति का स्वागत करने के लिए इच्छूख है लेकिन होता क्या है कि आपका जो अयोजक है जिसने क्या किसकारेक्रम का अयोजन किया है तो वो विद्याले में आने वाले उस अतीथी को माला पहनाने एवं उनकी आरती उतारने के लिए उस लड़की का चैन करते हैं क्योंकि वह अत्यांत सुंदर एवं सुसील है इस चैन में वह लड़के को रूची वं उत्सा की अवहिलना करते हैं इस प्रकार क चेन क्या कहलाता है क्या प्रदर्शित करता है निश्चित रूप से लैगिक आसमानता को प्रदर्शित करता है रोड़ी वादिता को प्रदर्शित करता है कि अगर चीक है अगर उस लड़की का इंट्रेस्ट नहीं है तो आप उस लड़के पर क्या कहकर रोक लगा रहे हो कि यह लड़की का काम है यह लड़की खुपसूरत है यह सब निगेटिव बात है अगर बच्चा तो बच्चा होता है चाहे वो लड़का हो या लड़की हो आप देखते होंगे बाल विवा प्रतिशेद अधिनियम 2006 मेना एक वर्ड यूज होता है बालक बालक इसमें बालक का यह लड़का और लड़की दोने के लिए किया गया है यह समान्ता का सबस्से बड़ा उधार है बालक में आपका लड़का भी आएगा और लड़की भी आएगी तो इस तरह की चीजे है आपसंदिया है आपका देखिएगा सही है क्योंकि समानिता विद्याले में अतीथी के स्वागत के लिए सुन्दर लड़कियों का आयोजन प्रचला ने गलत बात है हां लेकिन वास्तों में होता यही है आप देखिएगा जब भी कोई अतीथी आता है उसके लिए हमें से गलत बात है सही है और यह लैगी क्रोडी बद्यता को दरशाता है उगला कोश्चन है निम्न में से लैगिक भेदभाव उत्पन करने वाला कारक कौन सा है इस्त्रियों में निम्न इस्तर, मनोवेज्यानिक कारक, लड़कियों का कम आयूं में विवा और उप्रुक्त सभी बिल्कुल ये तीनों कारण क्या है लैगिक भेदभाव उत्पन करने वाले कारक है समय एक विद्याले लड़कियों को वरीता देता है वरीता मीन महत्व देता इंपोर्टेंस देता है तो यह क्या प्रदर्शित करता है आंग बंद करके लैगिक पूर्व अग्राय लगातीजे खतम बात चलिए तो हमने आज क्या देखा हमने प्रश्णों के माध्यम से लैगिक आसमानता को समझा जो समाज में वास्ताओं में आप विद्याले हो यूनिवर्शिटी हो कॉलेज हो या घर हो वास्ताओं में ये बहुत व्यापक रूप से फैला हुआ है तो आप अगर ये टॉपिक पढ़ें तो कोसिस करिए कि आप लैगिक आसमानता को जितना हो सके अपने इस तर पर खतम करें आज के लिए इतना ही कल मिलते हैं हम नए टॉपिक के साथ थन्यवाद अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविशे को साकार करना तो जुड़िए कॉम्पिटिशन कम्यूनिटी के साथ आज ही हमारे वेब साइट के कैरियर पेच पर विजिट करें अत्वा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिये गए लिंक क्लिक करें हमेशा आपके साथ टीम को को